सीतामों विधान सभा में भाजपा और कांग्रेस ही मुख्य दलों के रूप में अपने अपने उमीद्वार मैदान में उतार रहे हैं दोनों ही अपने अपनी जीत का दावा पेश कर रहे हैं चिंतु आज देखा गया कि कुरावन में भाजपा के प्राजित उमीद्वार राधिश्याम पाचिदार के जन अशिर्वाद्यात्र में स्थाने लोग कम दिखाई दिए यानि ऊट के मुँमें जीरे के समान दिखाई दिए वहीं कांग्रेस के हरदीव सिंग के समर्थन में भी काफी संख्या में लोग नजर आए वास्तों में देखा जाये तो दोनों के अलावा निर्दलिये एवंस पाक्स के उमीद्वार दोनों की तुल्ला में सबसे भारी माने जा रहे हैं क्योंकि कांग्रेस पर्तियाशी एवं भाजपा के पर्तियाशी दोनों ही पर्तियाशी में कहीं न कहीं कम्या देखी जा रही है इसी कारण ग्रामिन छेत्रों में कांग्रेस पर्तियाशी का भी विरोध किया क्या वहीं भाजपा पर्तियाशी का भी विरोध देखा गया है कांग्रेस के वरिष्ट नीता एवन सुवास्वा सितमों विधान सभा से निर्दलिय पर्तियाशी के रूप में एन सिंग भार्टी का अभी तक किसी छेतर में विरोध नहीं देखा गया है वहीं इस पाक्स से उमीदवार बनाये गए शियुसेना के पूर्व पर्देश उपाद्य शुनील शर्मा का प्रेचार भी युद सर पर चल रहा है इन दोनों ही पर्तियाशियों का किसी भी छेतर में अभी तक कोई विरोध नहीं देखा गया है चेतर में इन दोनों परतियाश्यों को संबान मिला है किन्तु मुख्य दलों के होने से किस विधान सबाद चेतर में दोनों को जंता के आक्रोश का सामना करना पर रहा है किन्तु अभी शुरुआत में आम जंता में दोनों के प्रती आक्रोश होने से दोनों ही पार्चियों के तो मिदार आम्ज पाक्समें विपाक्समें दोना हो 50-50 वर्षन जब्सक्राइब करता है और उनसे नाना जी आप यहां से प्रेट्रों प्रेट्रों के लिए प्रेट्रों के लिए आप इते से तो दोचते हो और कि आए हमारे अधरनी एराणा जी लिविदी साफ जो आप टीम उन्हें गठित की वो सभी यहां आएं प्रचार के लिए मेरी बात ही उन्हें का कि जहां जहां भी जो है जब दी जो सफाकसम विद्वार बुलाएगा हम लोग जाएंगा पुरह प्रचार के लिए आए लोग जयाने देते हैं अपने कार्यकरता से मिलते हैं आज नगर में आश्रवाद लेने विदायक मोदय निकले हैं पुर विदायक आश्रवाद निकले हैं गाम की जन्ता उनके साथ क्यों नहीं गई है क्या करण यही मन मुटा है इसलिए नहीं गई